हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में कवर करेंगे लंका प्रीमियर लीग का जो पहला एलिमिनेटर मैच खेला जाएगा colombo stars versus galle gladiator की टीम के बीच में। अब फिर से बता दूं दोस्तों, एलिमिनेटर मैच खेला जाएगा, जो भी टीम इस मैच में हारेगी भाई वो बाहर हो जाएगी, ठीक है। और जो जीतेगी वो आगे जाके क्वालिफायर मैच खेलेगी अदर टीम के साथ में, और वहाँ पर जो टीम मैच विन करेगी वो सीधा चली जाएगी फाइनल के अंदर, ठीक है। और एक मैच और खेला जाएगा जस्ट इससे पहले, जो कि क्वालिफायर मैच रहेगा, जो टीम उस मैच में वोन करेगी वो सीधा जाएगी भाई फाइनल के अंदर। लेकिन जो हारेगी क्वालिफायर मैच में उसके पास में फिर भी एक चांस बचेगा कि वो यहाँ पे जो भी टीम विन करेगी ना इन दोनों में से, ठीक है, उसके साथ में क्वालिफायर सेकंड खेलेगी, ठीक है। लेकिन इस मैच में जो टीम हारेगी cs vs gg में से वो भाई सीधा बाहर हो जाएगी, ठीक है। तो दोनों टीम्स के लिए इस मैच को वोन करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। किस प्रकार हम लोग अपना टीम कॉम्बिनेशन बनाएंगे, किस प्रकार ट्राई करेंगे, क्या चीज़ें रहेंगी, प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको कर सकते हैं, तो सारा डिस्कशन हम लोग इस वीडियो में करेंगे। कंप्लीट वीडियो देखना, स्किप आपको कहीं पे भी नहीं करना है, कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस मत करना। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को जरूर आप लोग ऑन कर लेना। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर देना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, हमारे Telegram Channel का लिंक आपको नीचे इसी वीडियो के comment सेक्शन में मिलेगा, आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। तो उसके बाद में कोई इंपॉर्टेंट अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में कोई चेंज करना पड़ेगा, टेलीग्राम पे आपको सारी अपडेट्स मिल जाएंगी। लिंक नीचे comment सेक्शन में दे रखा है भाई Telegram Channel का, तो आप लोग ज़रूर ज्वाइन कर लेना। अब देखो यहाँ पे टीम कॉम्बिनेशन की बात करें तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन से ही शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहली जो ऑप्शन है कि कुशल मेंडिस की, दूसरी रहेगी भाई निरोशन डिकवेला की, तीसरी ऑप्शन है यहाँ पे दिनेश Chandimal की, चौथी ऑप्शन रहेगी आजम खान की, ठीक है। लेकिन अगर परफॉर्मेंस के बेस पे देखेंगे मेरे हिसाब से कुशल मेंडिस आपके लिए ज़्यादा सेफ रहेंगे, क्योंकि काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, टैलेंटेड प्लेयर है, और अब तक इस सीजन की बात करें तो परफॉर्मेंस भी काफ़ी बढ़िया इन्होंने करके दिया, तो मेरे हिसाब से एक इंपॉर्टेंट पिक बनेंगे, तो आप लोग यहाँ पे इनके साथ में ज़रूर चल सकते हो। लेकिन जो दूसरी पिक रहेंगे यहाँ पे निरोशन डिकवेला, ये भी देखो श्रीलंका के प्लेयर हैं, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, लेकिन उस प्रकार का परफॉर्मेंस अब तक इनसे देखने को नहीं मिल पाया। ये भी आपको ओपनिंग करते हुए दिखेंगे colombo stars के साइड से, तो आप लोग इनके साथ में भी चल सकते हो, कोई इशू नहीं है, ठीक है। उसके बाद में बात करेंगे दिनेश Chandimal की। दिनेश Chandimal ने भी लास्ट मैच में ओपन किया था, लेकिन उतना बढ़िया परफॉर्म नहीं कर पाए, खाता नहीं खुला था ना यहाँ पे डिकवेला का और ना Chandimal का। दोनों प्लेयर लास्ट के मैच में शून्य के स्कोर पे आउट होके गए थे। लेकिन यार एक चीज़ आपको मैं बताऊँ, ये जो लंका प्रीमियर लीग यानी कि एलपीएल के जो मैचेज आपके लिए थोड़ा रिस्की मैचेज रहेंगे, क्योंकि इनका ना तो भाई बैटिंग ऑर्डर कन्फर्म है, कभी भी किसी भी प्लेयर को कहीं पर भी बैटिंग करवा दे रहे हैं, कुछ नहीं पता भाई इनका क्या चेंजेस ये कर देंगे फाइनली। लेकिन लास्ट मैच के अकॉर्डिंग जो चीज़ें हैं मैं आपको वो देने की यहाँ पे कोशिश कर रहा हूँ, बाकी मैच में या क्या कुछ चेंजेस करेंगे यार वो देखो नहीं कहा जा सकता, ठीक है। उसके बाद में आजम खान रहेंगे जो कि आपको थर्ड डाउन पे बैटिंग करते दिखेंगे। अगर आप लोग डिफरेंशियल चलना चाहो, थोड़ा सा अलग ट्राई करना चाहो, तो आजम खान एक अच्छी पिक हो सकती है। हालांकि लास्ट मैच उतना बढ़िया परफॉर्म ये नहीं कर पाए थे। अभी के लिए सिर्फ मैं यहाँ पे कुशल मेंडिस को टीम में पिक कर रहा हूँ। उसके बाद में बैटिंग सेक्शन में चलेंगे। एन फर्नांडो लास्ट मैच की वो इंपॉर्टेंट पारी जो इनके बल्ले से निकली थी दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, सिक्सटी थ्री रन करे थे भाई, काफ़ी इंपॉर्टेंट पारी थी। मिडल ऑर्डर में बैटिंग करने आए थे थर्ड या फोर्थ डाउन पे, ठीक है। तो यहाँ से इसको मैं टीम में पिक करूँगा। नीचे आओगे दाबारे जो कि ओपनिंग करेंगे, शुरुआती मैचेज में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, लेकिन रिसेंटली उतनी बढ़िया फॉर्म में नहीं है, फिर भी ओपन करने वाले प्लेयर है तो टीम में अपनी जा सकते हो। रवि बोपारा को यहाँ पे ट्राई कर सकते हो।
जो कि आपको फोर्थ या फिर फिफ्थ डाउन पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में इन्होंने बीस रन की पारी खेली थी, ठीक है। उसके बाद में चरित असालंका रहेंगे, इनके साथ में ट्राई कर सकते हो। परफॉर्मेंस उतनी बढ़िया तो देखने को अब तक तो नहीं मिली, क्योंकि जिस प्रकार के टी ट्वेंटी के हिसाब से ये प्लेयर है ना, वैसा रन इनके बल्ले से अब तक नहीं निकले हैं। वन डाउन बैटिंग करने आ सकते हो तो आप लोग चाहो तो इनके साथ में भी चल सकते हो, कोई इशू नहीं है। लास्ट मैच की बात करूंगा तो सिर्फ इन्होंने छः रन करे थे, ठीक है। ऑन एन एवरेज अब तक इनकी साइड से परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला। नीचे आएंगे अब्दुल्ला शफीक के साथ में चलना चाहो चल सकते हो, जो कि आपको सेकंड डाउन पे बैटिंग करते हुए दिखेंगे। एक मैच में यानी कि जो फर्स्ट मैच था जो इन्होंने खेला था भाई, उसमें इन्होंने काफ़ी अच्छी पारी खेली थी, ठीक है। नीचे चलेंगे मधुशन का रहेंगे उस्ता फर्नैंडो, आपके लिए एक डिफरेंशियल पिक में ट्राई कर सकते हो अगर करना चाहो। वन डाउन पर बैटिंग करने आएंगे तो यहाँ पे ले सकते हो अगर आप लोग इनके साथ में चलना चाहो, लेकिन ज़्यादा सेफली खेलोगे मेरे हिसाब से। अगर मैं आपको बता के चलूँगा, टी दाबारे को मैं टीम में पिक कर सकता हूँ, असलंका के साथ में जा सकता हूँ, या फिर आप लोग चाहो ना तो यहाँ पे देखो अब्दुल्ला शफीक को भी ले सकते हो। बाकी इस मैच में अगर इसका बैटिंग ऑर्डर चेंज करते भाई तो देखो थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। लेकिन सेफ चलने के लिए बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से दाबारे और I think यहाँ पे चरित असालंका आपके लिए काफ़ी अच्छी पिक्स हो सकती हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में चलेंगे, इमाद वसीम, बेनी होवल, दो तो आपके लिए कॉमन पिक्स रहेंगी, जिनको आप लोग एज ए बैटर नहीं, आप लोग सिर्फ एज ए गेंदबाज टीम में पिक करना। बैटिंग आएगी डेफिनेटली, दोनों अच्छे प्लेयर हैं, बैटिंग कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है, लेकिन आप लोग सिर्फ एज ए मेन बॉलर इनको टीम में पिक करके चलना, ठीक है। अगर इनसे बैटिंग की उम्मीद करके चलोगे तो मतलब फिर ऊपर वाले प्लेयर कुछ खास नहीं करेंगे, ठीक है। अब वो करे ना करे, लेकिन आप लोग क्या सोच के टीम बना रहे हो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। नीचे देखेंगे वी मुक्ति छोड़ सकते हो, डी लक्षण छोड़ सकते हो, कोई उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बाकी ये लंका प्रीमियर लीग के मैचेज है भाई, परफॉर्म कोई भी करके जा सकता है, क्योंकि एक मैच अगर आपने देखा हो एम फोर डे ने भैया एक तरफा अपनी टीम को मैच विन करवाया था, बैटिंग में भी हाफ सेंचुरी लगाई थी, गेंदबाजी में भी चार विकेट लिए थे, जहाँ पे किसी को कोई एक्सपेक्टेशन ही नहीं थी। उस मैच में भी लाजवाब परफॉर्मेंस दिया था। तो कुछ भी हो सकता है एल के मैचेज में। गेंदबाजी सेक्शन सबसे पहले एन तुषारा, डोमिनिक ड्रेक्स, देखो इंपॉर्टेंट पिक्स आपको लेनी पड़ेगी गेंदबाजी सेक्शन से, क्योंकि किसी के भी ओवर ये कट कर देंगे नहीं कह सकते, लेकिन जो कन्फर्म हमें दिखता है कि चार ओवर अपने डालेंगे ही डालेंगे वो तो भाई पिक करने पड़ेंगे, क्योंकि एक तो ऑलरेडी वैसे ही ये थोड़े से रिस्की मैचेज है, हम लोग और थोड़ा सा डिफरेंस जाके इनको ज़्यादा रिस्की अपने लिए नहीं बना सकते। एन तुषारा रख लिया, डोमिनिक ड्रैक्स रख लिया, रजीता चार ओवर डालेगा, वहाब रियाज को रख लिया चार ओवर डालेगा, चाहो यहाँ पे वेंडरसे को रख लो, नीचे चलोगे तो उतनी ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट पिक्स आपको नहीं मिलेंगी। देखोगे तो दस प्लेयर की टीम क्रिएट आपकी हो जाएगी, उसमें कोई आपको ज़्यादा इशू नहीं आएगा। लेकिन जो फाइनल प्लेयर आपको पिक करना है, देखो दस प्लेयर की टीम यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट हो चुकी है, लेकिन फाइनल प्लेयर का सिलेक्शन अब कैसे करोगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। देखो गेंदबाजी सेक्शन देखोगे अपना ऑलरेडी पूरा हो चुका है, कोई दिक्कत अपने को ज़्यादा नहीं आएगी, लेकिन जो मेन चीज़ रहेगी दोस्तों वो यहाँ पे रहेगी बैटिंग सेक्शन का एक और प्लेयर या फिर विकेट कीपिंग सेक्शन का एक और प्लेयर, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे colombo stars की साइड से सिर्फ एज ए मेन बैट्समैन हमने असलंका को टीम में पिक किया, अदर कोई बल्लेबाज अपनी टीम में नहीं है। बेनी होवल ज़रूर बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन एज ए गेंदबाज टीम में ट्राई करना, बैटिंग आएगी तो डेफिनेटली कर सकते हैं। अब आपके पास में ऑप्शन बनती है एक प्लेयर की, जहां पे आप लोग क्या कर पाओगे वो भी आपको बता दूं। निरोशन डिकवेला ले सकते हो, ओपन करेंगे, दिनेश Chandimal ओपन करेंगे, ले सकते हो।
जीजी की साइड से थोड़ा सा यानी कि गाले ग्लैडिएटर की साइड से अगर कुछ अलग ट्राई करना चाहते हो, आजम खान को ट्राई कर सकते हो, या फिर मिडल ऑर्डर के अंदर आओगे colombo stars की साइड से यहाँ पे रवि बोपारा को टीम में ले सकते हो, गेंदबाजी भी डाल के जा सकते हो, वो भी आपको बता दूँ क्योंकि ये कब क्या कर देंगे मैं आपको फिर से वही चीज़ रिपीट कर रहा हूँ दोस्तों, नहीं कहा जा सकता भाई इनका। लास्ट मैच में भी बोपारा ने दो ओवर गेंदबाजी करवाई थी, वो तो चलो इनको विकेट नहीं मिला। अगर दो ओवर इन्होंने जो गेंदबाजी करवाई, अगर बाई चांस उसमें दो विकेट इसको मिल जाते तो भाई क्या करते, तो वहीं पे दिक्कत आ रही है एलपीएल के मैचेस में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा समझनी पड़ेगी। बैटिंग के फेवर में चलो दोस्तों, यहाँ पे ट्राई कर लो विकेट कीपिंग सेक्शन से डिकवेला या फिर Chandimal को। डिफरेंशियल चलना चाहो तो बोपारा को ट्राई कर सकते हो, मैं फिलहाल बोपारा के साथ में जाऊँगा। तो ये मेरा एक ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन रहेगा, लेकिन आप लोग सेम टीम के साथ में मत चलना, अपनी मर्जी से चेंज करना चाहो कर सकते हो, जो कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ दोस्तों। विकेट कीपिंग सेक्शन में भी आपको अच्छी अच्छी पिक्स मिल जाएंगी, ठीक है। थोड़ा सा यूनिक चीज़ें आप लोग ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जो इंपॉर्टेंट पिक्स थे वो हम ऑलरेडी देखो पिक कर चुके हैं, ठीक है। तो ये मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम कॉम्बिनेशन रहेगा। अब बात आएगी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। गेंदबाजी सेक्शन मेरे हिसाब से या फिर ऑलराउंडर सेक्शन जो रहेगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि बल्लेबाजों से हम लोग ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते। पहली चीज़ तो आर प्रेमादासा स्टेडियम के ऊपर ये मैच खेला जाएगा, जहाँ पे नॉर्मली उतने ज़्यादा रन नहीं बनते हैं। ऑन एन एवरेज अगर हम लोग देख के चलेंगे, कुछ ना कुछ मैचेज ऐसे होंगे जहाँ पे बढ़िया रन भी बने होंगे इस वेन्यू पे, लेकिन एवरेज अगर बात करूँ तो उतने ज़्यादा रन नहीं बनते। 140 150 का यहाँ पे एवरेज स्कोर आपको मिलेगा, तो गेंदबाज ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं या फिर ऑलराउंडर सेक्शन के प्लेयर, ठीक है। तो यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, गेंदबाजी सेक्शन से किसी को भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बैटिंग सेक्शन में एकमात्र प्लेयर जो मुझे थोड़ा सा लायक लगता है कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के, वो हो सकता है कुशल मेंडिस, जो कि टिक्के और रुक के बैटिंग कर सकता है विकेट पे। आप लोग इसको कर सकते हो। अदर किसी प्लेयर पे मुझे ज़्यादा भरोसा नहीं है। देखो परफॉर्म कोई कर जाए तो नहीं कह सकते, लेकिन मुझे ज़्यादा भरोसा नहीं है कि कोई कैप्टन वाइस कैप्टन वाली पारी खेल के जा सकता है। तो I think यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन या फिर बॉलिंग सेक्शन आपके लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी में ज़्यादा सही हो सकता है। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करेगा आप लोग क्या सोच के टीम बनाओगे और किसको अपनी टीम में कैप्टन या फिर वाइस कैप्टन करोगे। कोई भी चेंज करना पड़ेगा दोस्तों, फाइनली मैं आपको Telegram Channel पर अपडेट ज़रूर करूँगा, इसलिए आपको भाई मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ दोस्तों, Telegram Channel से आप लोग ज़रूर से ज्वाइन करके रखना भाई। लिंक आपको नीचे comment सेक्शन में मिलेगा, क्योंकि कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस के बाद में, वीडियो के बाद में आपको वहीं पे मिलेंगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों ने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई। पसंद आए तो यार लाइक करके अपना प्यार और समर्थन बनाए रखना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन करना, क्योंकि कोई भी वीडियो जैसे ही अपलोड होगी आपके पास में सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा और कोई भी वीडियो आपसे मिस नहीं होगी। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म ज़रूर करेगी।